राजस्थान को नए मुख्यमंत्री के बाद अब नौकरशाही के नए प्रमुख भी मिल चुके हैं। राजस्थान के नए मुख्य सचिव सुधांश पंत ने पदभार ग्रहण कर लिया है। गणेश वंदना के बाद अपने कमरे में मुख्य सचिव सुधांश पंत पहुँचे। शुभ मुहूर्त में अपनी सीट पर बैठे नए साल की शुरुआत के साथ ही सुधांश पंत के काम का भी पहला दिन गुजरा। इसके साथ ही सुधांश पंत ने कहा कि विकसित भारत अभियान को आगे बढ़ाएँगे। आमजन से जुड़ी योजनाओं पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार केंद्र से तालमेल बैठाकर काम करेगी। प्रदेश की माली हालात को देखते हुए उन्होंने वित्त प्रबंधन के लिए विशेष प्रयास करने की बात कही। नए मुख्य सचिव ने इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा का आभार जताया। इस मौके पर प्रमुख सचिव हेमंत गेरा, संयुक्त सचिव अक्षय गोदारा, कृष्ण कुणाल, महेश चंद्र शर्मा, श्रुति भारद्वाज भी मौजूद रहे। इसके साथ ही सीएस सुधांश पंत ने पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि नए साल की राम राम, विश्वास करके यह पद का दायित्व मिला है, इसे निभाऊँगा। प्रदेश के हित में निर्णय लिए जाएँगे, राज्य के लोगों को राहत मिल सके, विकसित भारत की कल्पना साकार करने की कोशिश की जाएगी। वित्त विभाग के अधिकारियों से चर्चा करके वित्तीय स्थिति मजबूत करेंगे। बड़े मुद्दे हैं, योजनाओं के इसके बाद ही कहना मुनासिब होगा। केंद्र से तालमेल अच्छा रहेगा, केंद्र का सहयोग मिलता रहेगा। राज्य पूरा आवंटित राशि खर्च करे, कैडर को लेकर ऑफ हेड नहीं कहा जा सकता है। प्रस्तावों के बारे में बातचीत करके ही निर्णय लिए जाएँगे। आपको बता दें कि सुधांश पंत का जन्म उन्नीस सौ सड़सठ में लखनऊ में हुआ था। साल उन्नीस सौ इक्यासी में नैनीताल के सेंट जोसेफ कॉलेज में स्कूल एजुकेशन पूरी की। स्कूल एजुकेशन के बाद आईआईटी खड़गपुर से बीटेक की डिग्री हासिल की। इसके बाद सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी के लिए आईआईटी मुंबई में कॉर्पोरेट ट्रेनिंग की जॉब छोड़ी। नैनीताल के स्कूल में शिक्षक के तौर पर भी सुधांश पंत काम कर चुके हैं। सुधांश पंत उन्नीस सौ इक्यानवे बैच के राजस्थान कैडर के आईएएस हैं। सुधांश पंत ने यूपीएससी के एग्जाम में पैंतालीसवीं रैंक भी हासिल की थी। अपने उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए राजस्थान सरकार, भारत सरकार और चुनाव आयोग सुधांश पंत को पुरस्कृत कर चुका है। पंत की सिविल सेवक के रूप में योग्यता और मजबूत साख है। JANTA DARBAR NEWS में फिलहाल के लिए इतना ही।